वाईगुर जी का खाल्सा वाईगुर जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर छे विच तानु सार्यानु निगी जी आयां मैं अर्शंदर पालकॉर आज तो अडेले पाठ नंबर 26 के हाजर हां चलो चलिए नमा पाठ सिखिये साड़ा आजदा पाठ है गुरु नानक देव जी अते बगदाद दे बहलोल शादे प्रशन नंबर 2 ए पाठ संत सिंग मस्कीन जीती कथा ते अधारत है इस पाठ विच आए औखे शब्द पढ़ने अतेन दे मतलब सिखने असी हर पाठ पढ़नतों पहला पाठ दे विच और वाले जड़े मुश्किल शब्द हन उना दे असी अर्थ सिख दे हां ताजो सानों पाठ सिखना सौखा हो जावे रुखानी ताकत डिवाइन बावर बेशक विदाउट डाउट बेफिकत विदाउट अवरी वरी फ्री है ना कुल्या डिसॉल्ड डिसॉल्ड और मेक्स्ट है ना देख दे रहें कैप्ट लुकिंग उद्रत नेचर मन जान दे हां वी अग्री और वी अक्सेप्ट पावे अल्दो, जान देहन, नो और नोज, मनना पवेगा, we will have to accept कटोरा, बोल, रमजा, सीक्रेट्स, चोक गया, बाउड, होन, नाव इस तरह पार्ट सी पहला भी पढ़िया सीगा, जड़ा के गुरु नानक देव जी अते, बगदाद दे, बहलोल, शादे, प्रशन सान, प्रशन नमबर वान तो ए दूसरा पार्ट है, पीर दस्तगीर, दस्तगीर कौन होंदा है, जो लोका दी मदद करता है पीर दस्तगीर दा पहला प्रशन सी, के खुदा तो पहला की सी, और नहीं, गुरु नानक देव जी ने उसनों समझाया, खुदा तो पहला हुझ नहीं, उसना सिर्गु जी अके चुक गया और दूसरे स्वाल दा जवाब जानना चौनदा सी अच्छा फकीर जी मेरा दूसरा स्वाल है के खुदा कित्छै है गुरू जी एक मेंट चुप रहे फिर बोले पीर जी एक कटॉरा दुद दा मंगाओ पीर दस्तगीर ने सोचिया के फकीर पुखा है उसने एक कटॉरा दुद मंगाओ एलो फकीर जी पीओ दुद ते फिर मेरे स्वालदा जवाब दू गुरू जी दुदवल देख दे रहे उनने दुदपिता नहीं बस देख दे रहे पीर दस्टगीर ने सोचिया के शाइद गुरू जी नो दुददे शुद होंते शक है शुद प्योर है ना कि शाइद ऐह दुद्ध प्योर नहीं हेगा उसने कहा, किर जी, ए दुद्ध शोद अते पवित्तर है प्योर है, तुस्जी शाक ना करो बेशक, बेफिकर होके दुद्ध प्योर गुरू जी बोले, हाँ पीर जी, ए दुद्ध साफ है clean, safe पर इसविज कुझ है कि इसविज मखन है पीर दस्तगीर कहनदा जीफकीर जी इस दोद विज मखन है दोद विज मखन हुदा ही है गुरू जी बोले अच्छा, ये दोद दी एक-एक बोएक बूंद विज मखन है ता फिर दिस्दा दिस्ता क्यों नहीं पीर जी फकीर जी मक्षड दोद विच कुल्या होया हुन्दा है इसलिए नहीं दिस्ता पीर जी बोले पीर जी की बोले फकीर जी मक्षड दोद विच कुल्या हुन्दा ही है कुल्या होया ही हुन्दा है इसलिए नहीं दिखदा पीर जी बोले, पस पीर दस्तगीर जी इसे तरह ही खुदावी सारी पुदर्ट विच एक एक रेत दे डाने विच, एक एक पानी दी बून्द विच, एक एक पत्ते विच, एक एक इनसान विच कुलया होया है, दिस्दा नहीं, पर है असी एता मन जान दे हां के दोद विच मक्षण है पावे दिस्दा नहीं पर ए नहीं मन दे के खुदा वी है दस्तगीर पीर जी सानू मनना पवेगा के खुदा है पावे दिस्दा नहीं पीर दस्तगीर जान गया सी के गुरु जी विच कोई ता रुखानी ताकत है ओ ता सब रमजा जान दे हन और अबने नेडे हन उस ता सिर फिर गुरु जी अगे चोक गया पीर दस्तगीर जी ने की सोचिया गुरु जी बारे ते क्यों सिर्चुक आया क्योंकि उन्हानु गुरु जी जो लॉजिक देता गुरु जी बहुत वड़े जिस्क्रा लॉजिकल दिन्देसी के जोआब है ना सो उन्हाने पीर जी ने गुरु जी दी लॉजिक समझ के उन्हाने क्या है यता सब रमजा जान दे हन सारे सीक्रेट रमजा सीक्रेट साना सारे रब दे पेद जान दे हन इसकर के उन्हाने गुरु जी अके सिर्चुक आया उन्हानु बाओ किता सो बार करदा काम, शब्दानों उना दे मतलब नाल जोड़ना, पार्थ हसी किन्ना सोना पार्थ सिख्या है, किन्ना वड़्डा मैसिजे दे विच आया है, ना, सो होन असी जड़े पहला वोकेबलरी वर्ड्स कर कीते सान, होन तो अदे कोले इदर मीनिंग हन, तुसी हर पार्थ फिच एदनी एक्सराइस कर देगो, ते तुसी उना दे मतलब नाल जोड़ोगे, कटोरा, दुसरा शाब बेशक, फिर बेफिकर, कुल्या, देख दे रहे, कुदरत, मन जान देहां, पामे, जान देहां, मन ना पवेगा, चोक गया, होन सो एदर साथे को ले, जड़े मीनिंग ने, ओ हैं, डिसोल्ड और मेक्स्ट, हैना, सो तुसी देखोगे, केड़े शब्द ले ये थो हैं, ए मतलब, without a worry, बेफिकर जा बेशाख, ना, without a doubt, बोल, although, we agree or we accept, nature, kept looking, bowed, now, we will have to accept, now, sorry, no or knows, right, so, एद शबद ने, जीना नो तुसी ओना दी साई definition दे नाल जोड़ना है, मंगलवार कारदा काम हेठा लिखे प्रशना दे, ठीक जवाब लिखो, गुरु नानक देव जी ने, खुदा कित्थे रेंदा है, दा की जवाब दिखता, इस साखी विच सानू की सुनिहा मिलदा है, जाकी मैसेज मिलदा है, ओ तुसी ओना दे लिखोगे, साखी नो पढ़ना, दुबारा सुनना, फिर तुसी ओना दे जवाब लिखना, इस सुवाल दा, जाद गुरु नानक देव जी को टोरे विच दुद नो देख दे रहे, पर पीता नहीं ता पीर जी ने की सोचया, के, मैंनो लगदा जदा उनने सोचया के गुरु जी शायद पुखे हान, ते दुद पीना चांदे हान, ते जिस तरह उननने जदो गुरु सेव जी ने मोत जी शायद गुरु जी नो किसे चीज दा लाला चाया, सो होन जदो गुरु सेवने दुद मंगया इस पाठ देवेच, ता उननने सोचया, शायद गुरु जी नो फोख लगिया, पर गुरु जी ता उननो पीर जी नो कोई बहुत वड़ी रम्ज, बहुत वड़ा सीक्रेट जी ना उननने सौल पुछया सी, उननो बड़ी लॉजिक देना आल, उननो जवाब देना चाहँ दे साथ, दोद विच मखन क्यो नहीं देसता, सो पर दोद विच मखन हुंदा है, देसता नहीं, राइट, गुरु जी ने दोद विच मखन अते राब विच की समानता दसी, जिस तरह साथ नो दोद विच मखन नहीं देसता, दोद विच मखन को लिया मेलिया, इसे तरह ही जड़ा राब सारी अपनी कुदर्त विच समाया हुया है, ते ऐस तरह दी समानता है, जा कुछ होर है, तुसी पाठ पढ़के, पाठ न सुन के, इदा जवाब दसना, बोद नालो वदिया होई, ते नाल ही तुसी पहला तो वदिया पढ़ सक देओ, एकूरेसी तादी होई, तो अद अब तुसी पाठ शोद पढ़ सक देओ, ते वदिया जल्दी पढ़ सक देओ, काठ समय विच ए तुसी देखना, ठीक है जी, आज दा पाठ सादा छोटा ही सी, प आई गुर्जी की फते